हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो लेक्चर में। और देखिए आज के इस वीडियो लेक्चर में हम ये वाला क्वेश्चन हम देखेंगे। और देखिए इस क्वेश्चन के according calculate the first four moments about the mean. यहाँ पर देखिए हमें माध्य के सापेक्ष प्रथम चार आगुण हमें निकालने हैं। और देखिए moment about mean that is हमें क्या यहाँ पर कैलकुलेट करने हैं। देखिए Central Moment हमें यहाँ पर कैलकुलेट करने हैं, केंद्रीय आघूर्ण, एक mu one, mu two, mu three and mu four हमें यहाँ पर देखिए कैलकुलेट करना है, इनकी वैल्यूज हमें निकालना है। अब देखिए यहाँ पर ये जितने भी Central Moment है, जितने भी केंद्रीय आघूर्ण है, इनको कैलकुलेट हम किस तरह से करेंगे। देखिए इसका जो जनरल फॉर्मूला होता है किस तरह से होता है, one upon N summation F X minus X bar की पावर आर। ये देखिए Central Moment है, मोमेंट about mean, इसलिए यहाँ पर क्या लिया गया है mean. अदरवाइज यहाँ पर हम क्या लेते हैं स्मॉल ए, यानी एक अर्बिटरी पॉइंट लेते हैं। जब भी मोमेंट about गिवन पॉइंट तो फिर हम ए ले लेते हैं यहाँ पर, लेकिन मोमेंट about mean यहाँ पर देखिए माध्य के सापेक्ष आघूर्ण की बात कही जा रही है, इसलिए हमें यहाँ पर म्यू आर डैश हमें कैलकुलेट करना है। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन इस तरह से बने, जैसे moment about a point A equal ten, तो यहाँ पर देखिए इस बिंदु ए के सापेक्ष अगर हमें मोमेंट निकालना है, आघूर्ण निकालना है, तो वो किससे डिनोट होते हैं, देखिए म्यू आर डैश से। लेकिन यहाँ पर देखिए मोमेंट about mean की बात कही गई है, और जब भी मोमेंट about mean की बात की जाती है तो देखिए उसको हम म्यू आर से डिनोट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमें तो क्या निकालना है, देखिए हमें यहाँ पर देखिए म्यू आर हमें यहाँ पर कैलकुलेट करना है। म्यू आर हम इस तरह से कैलकुलेट करेंगे, और देखिए जो भी कैलकुलेशन होगी इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग होगी। यहाँ पर इस फॉर्मूले में देखिए हमें क्या क्या रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले देखिए हमें एक्स बार चाहिए। मोमेंट about mean के लिए हमें सबसे पहले क्या चाहिए, mean चाहिए, समांतर माध्य एक्स बार चाहिए। तो देखिए एक्स बार हम इन डेटा से हम निकाल लेंगे, और ये वैसे भी discrete सीरीज में है। सबसे पहले मैंने आपको बताया था डेटा रिप्रेजेंटेशन के तीन तरीके होते हैं, एक होती है इंडिविजुअल सीरीज, उसके बाद ये होती है discrete, और एक होता है क्लास इंटरवल की फॉर्म में जिसे हम continuous सीरीज कहते हैं। और इसके लिए देखिए किस तरह से हम एक्स बार निकालते हैं, summation F X upon N, और यहाँ पर ये जो कैपिटल एन है ये क्या है, सम ऑफ ऑल फ्रीक्वेंसी, समस्त बारंबारताओं का योग। तो देखिए यहाँ पर फॉर्मूले के अकॉर्डिंग यहाँ पर कैलकुलेशन होगी। तो सबसे पहले यहाँ पर किसकी रिक्वायरमेंट रहेगी, देखिए एक्स बार की। तो चलिए यहाँ पर हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले चलिए इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं हम, क्योंकि देखिए यहाँ कैलकुलेशन थोड़ी सी लंबी होगी।
तो देखिए यहाँ पर जो भी डेटा हमें दे रखे हैं वो यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले मेंशन कर लेते हैं, सभी को यहाँ पर हम इस तरह से लिख लेते हैं। देखिए सबसे पहले हमें क्या दिया है, देखिए एक्स हमें दे रखा है, क्योंकि ये discrete सीरीज है, एक्स के साथ हमें क्या दिया जाता है, देखिए एफ, और उसके बाद देखिए हम क्या निकालेंगे, हम निकालेंगे सिग्मा एफ एक्स, क्योंकि हमें mean हमें कैलकुलेट करना है। तो देखिए जो भी रिक्वायरमेंट होगी यहाँ एक्स एफ गिवन है और यहाँ पर हम एफ एक्स हम निकालेंगे। और एफ एक्स क्यों निकालेंगे, क्योंकि देखिए एक्स बार होता क्या है, sigma F X upon N. तो यहाँ पर देखिए सिग्मा एफ एक्स की हमें जरूरत पड़ेगी, तो ये भी हम निकालेंगे। और देखिए उसके बाद जो म्यू आर है, म्यू आर का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, summation F X minus X bar की पावर आर, क्या होता है, एक्स माइनस एक्स बार और इसकी पावर आर. जैसे हम म्यू टू को कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर आर की वैल्यू टू रख देंगे, म्यू थ्री के लिए आर इक्वल थ्री और म्यू फोर के लिए आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर। अब यहाँ पर देखिए एक्स माइनस एक्स बार की टू पावर हमें चाहिए, थ्री पावर चाहिए, फोर पावर चाहिए। जो भी कैलकुलेशन होगी, जो भी टेबल हम बनाएंगे यहाँ पर, इस टेबल में जो भी कैलकुलेशन करेंगे वो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग होगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमें किसकी रिक्वायरमेंट होगी, एक्स माइनस एक्स बार की। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, देखिए एक्स माइनस एक्स बार, फिर उसके बाद देखिए एफ के साथ क्या लेंगे हम, वन पावर, टू पावर और थ्री फोर पावर। ये लीजिए इसके चार कॉलम हम कर लेते हैं इस तरह से। चलिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हमें कैलकुलेशन करनी होगी। एफ एक्स से हमें, अ, एक्स बार मिलेगा और फिर देखिए एक्स माइनस एक्स बार, और <coughs> एक्स बार की क्या वैल्यू है यहाँ पर हम लिख लेंगे, तो थोड़ा सा स्पेस यहाँ पर रख लेते हैं। देखिए एक्स माइनस एक्स बार, और फिर देखिए जो भी एक्स माइनस एक्स बार आएगा उसको हम एक्स माइनस एफ से मल्टीप्लाई करेंगे, और फिर देखिए एक्स माइनस एक्स बार की टू पावर, और फिर देखिए एक्स माइनस एक्स बार की हम थ्री पावर लेंगे, और एक्स माइनस एक्स बार की हम फोर पावर भी हम लेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर म्यू आर का जो फॉर्मूला होता है one upon N summation F X minus X bar की पावर आर। देखिए जब हम म्यू टू को कैलकुलेट करेंगे तो म्यू टू का क्या फॉर्मूला बनेगा यहाँ पर, F X minus X bar की पावर टू।
तो देखिए यहाँ पर इस क्वांटिटी का हमें सम करना है, तो यहाँ पर वो इस वाले कॉलम से मिलेगा जब हम म्यू थ्री कैलकुलेट करेंगे। म्यू थ्री, तो म्यू थ्री के लिए देखिए ये वाला कॉलम हम, अ, इनके जितने भी यहाँ पर जितने भी नंबर्स होंगे, जितने भी आउटपुट्स होंगे, उनको हम देखिए उनका सम करेंगे, उन्हें जोड़ेंगे तो हमें यहाँ पर क्या मिल जाएगा, F X minus X bar की थ्री पावर। और देखिए यहाँ पर म्यू फोर के लिए देखिए इस वाले कॉलम का यूज करेंगे, तो देखिए यहाँ पर देखिए F X minus X bar की टू पावर, फिर थ्री पावर और फोर पावर, इस तरह से देखिए यहाँ पर रिक्वायरमेंट हमें होगी। तो देखिए टेबल इस तरह से हम बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले देखिए हम एक्स की बात करते हैं, तो देखिए एक्स क्या गिवन है। देखिए जो भी यहाँ टेबल में जो भी हम इस तरह से कॉलम्स लेते हैं वो सब फॉर्मूले के अकॉर्डिंग लेते हैं, जो भी हमें रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहले देखिए फॉर्मूले में हमें क्या चाहिए, हमें यहाँ पर एक्स बार हमें चाहिए। तो एक्स बार के लिए देखिए एफ एक्स वाला कॉलम हमने बना लिया है और यहाँ पर देखिए इसमें डेटा भी हम फिलअप कर देते हैं। एक्स की वैल्यू कितनी है देखिए six seven eight nine ten eleven twelve. तो यहाँ पर देखिए continuous है सिक्स सेवन, ये लीजिए ये एक्स की वैल्यू हो गई। और देखिए एफ की वैल्यू कितनी है थ्री सिक्स नाइन, और देखिए इसके बाद कितनी है थर्टीन एट फाइव फोर। और यहाँ पर देखिए सम ऑफ फ्रीक्वेंसी, यहाँ से देखिए एन की वैल्यू मिलेगी। और देखिए एन की वैल्यू को अगर हम कैलकुलेट करें तो यहाँ पर इन सबको ऐड कर लीजिए। देखिए नाइन और एट सेवनटीन और ये कितना हो जाएगा थर्टी, थर्टी नाइन और ये हो जाएगा फोर्टी एट। टोटल कितना मिला है देखिए यहाँ पर इसका रिजल्ट हमें मिला है summation F, sum of all frequency, समस्त बारंबारताओं का योग कितना है फोर्टी एट। अब देखिए यहाँ पर एफ एक्स भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना मिलेगा देखिए eighteen forty two seventy two one one seven और यहाँ हो जाएगा एट्टी फिफ्टी फाइव और यहाँ हो जाएगा देखिए फोर्टी एट। इस कॉलम को ऐड करेंगे हमें मिलेगा समेशन एफ एक्स। और देखिए जो समेशन एफ एक्स की जो वैल्यू है कितनी मिलेगी हमें, समेशन एफ एक्स हमें मिलेगा। यहाँ पर अगर हम इसे आपस में ऐड करें तो देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा thirteen twenty twenty two twenty four और ये हो जाएगा देखिए थर्टी टू थ्री सेवन और <coughs> ट्वेल्व ट्वेंटी, ट्वेंटी वन ट्वेंटी एट और थर्टी टू और ये हो जाएगा देखिए थर्टी थ्री और थ्री और वन कितना हो जाएगा देखिए फोर। तो यहाँ पर देखिए समेशन एफ एक्स हमें कितना मिला है फोर थर्टी टू। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर क्या निकालेंगे, <coughs> सबसे पहले हम यहाँ पर mean को हम कैलकुलेट करेंगे, समांतर माध्य। तो देखिए यहाँ पर we know that माध्य mean क्या होता है देखिए, इसका फॉर्मूला होता है देखिए X bar equal sigma F X upon N. और देखिए सिग्मा एफ एक्स हमें कितना मिला है <coughs> देखिए 432 और 432 डिवाइड बाय 48। और देखिए <coughs> इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए डिवाइड कर लेते हैं हम किससे, 4 से डिवाइड कर सकते हैं यहाँ पर, ये लीजिए। और यहाँ पर देखिए टोटल 9 टाइम्स ये कैंसिल हो जाता है। तो देखिए इस तरह से जो एक्स बार हमें मिला है, एक्स बार क्या मिला है 9। तो यहाँ पर देखिए एक्स बार की जो वैल्यू है वो कितनी है देखिए 9 है। चलिए अब देखिए यहाँ पर आगे के जितने भी कॉलम्स हैं वो सब हमें यहाँ पर देखिए कैलकुलेट करने होंगे, क्योंकि यहाँ म्यू वन से लेकर हमें म्यू फोर तक चाहिए। तो देखिए यहाँ पर इस वाले कॉलम को हम कैलकुलेट करेंगे। तो <clears throat> यहाँ पर देखिए x माइनस एक्स बार, ये जितनी भी x की वैल्यूज है इनमें से हमें x बार को सब्ट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पर x बार की वैल्यू कितनी आई है देखिए, x बार की वैल्यू 9, तो जितने भी x हैं सभी में से 9 कम कर दीजिए। तो यहाँ कितना हो जाएगा देखिए minus three minus two zero one two three. और देखिए इसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, x माइनस एक्स बार की वैल्यूज को हम f से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी ये दोनों कॉलम आपस में मल्टीप्लाई कर रहे हैं। चलिए तो यहाँ पर देखिए three into minus three, six into minus two, nine into minus one, thirteen into zero, और यहाँ हो जाएगा देखिए एट टेन ट्वेल्व। और देखिए इस कॉलम को हमें यहाँ पर इसका सम करना है, सभी को जोड़ना है। तो देखिए summation F X minus X bar, इसकी वैल्यू कितनी मिलेगी, सबकी वैल्यू अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिए 21 30 और ये हो जाएगा देखिए ये भी 30, तो फाइनली देखिए हमें जीरो मिला। और देखिए इसी वजह से देखिए म्यू वन की वैल्यू जीरो होगी, हमेशा summation F X minus X bar की वैल्यू हमेशा जीरो मिलेगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक्स माइनस एक्स बार का स्क्वायर करके एफ से हम मल्टीप्लाई करेंगे। एफ की वैल्यूज कहाँ है देखिए इस सेकंड कॉलम में है, एफ की वैल्यू यहाँ पर इस सेकंड कॉलम में है। इन सबको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इन सबका स्क्वायर करके। और देखिए ये इनकी रिक्वायरमेंट क्यों हुई, क्योंकि यहाँ पर हमें म्यू टू को फाइंड करना है। म्यू टू के लिए देखिए इसकी रिक्वायरमेंट होगी, म्यू थ्री के लिए इसकी और म्यू फोर के लिए इसकी रिक्वायरमेंट होगी। तो देखिए डेटा जब हमें दिए जाते हैं तो उन डेटा से देखिए जो Moments हैं वो बहुत ईजिली हम कैलकुलेट कर सकते हैं इस तरह से। तो <clears throat> चलिए यहाँ पर हम इसको निकालते हैं। तो देखिए इसका स्क्वायर करके एफ से मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा देखिए nine into three.
इसका स्क्वायर फोर इंटू सिक्स, इसका स्क्वायर वन इंटू नाइन, और ये हो जाएगा देखिए जीरो स्क्वायर, और उसको एट से मल्टीप्लाई करेंगे एट, और देखिए यहाँ पर इसका स्क्वायर कितना होगा फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, और ये हो जाएगा nine into four that is thirty six. चलिए यहाँ सभी को हम कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ से हमें क्या मिलेगा, summation F X minus X bar की टू पावर। चलिए इसको हम कैलकुलेट करते हैं तो क्या मिलेगा यहाँ पर सिक्स, और ये हो जाएगा देखिए फोर्टीन और ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन यानी थर्टी फोर, तो ये लीजिए फोर और थ्री, ये लीजिए वन ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पर देखिए summation F X minus X bar का होल स्क्वायर कितना मिला वन ट्वेंटी फोर। चलिए अब हमें ये, ये वाली कॉलम देखिए कंप्लीट करनी है, तो उसके लिए देखिए एक्स माइनस एक्स बार का क्यूब करना है और उसको एफ से मल्टीप्लाई करना है। ये रहा देखिए एक्स माइनस एक्स बार, इनका क्यूब करना है और उसको इस एफ वाले कॉलम से मल्टीप्लाई करना है। चलिए इसका क्यूब हो जाएगा देखिए माइनस का ट्वेंटी सेवन इंटू थ्री, तो यहाँ आएगा देखिए माइनस एट्टी वन। इसका cube minus eight into six forty eight, और देखिए इसका cube minus one into nine तो माइनस का नाइन, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ज़ीरो का क्यूब तो ज़ीरो हो जाएगा, और यहाँ पर आप देखें तो वन का क्यूब वन इंटू एट, दो का cube eight, eight into five, और यहाँ पर देखिए थ्री का क्यूब होता है नाइन, और नाइन इंटू अच्छा थ्री का क्यूब तो देखिए कितना होता है ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन इंटू फोर, तो ट्वेंटी सेवन इंटू फोर कितना हो जाएगा यहाँ पर वन जीरो एट, ये लीजिए। तो यहाँ पर देखिए इसका हमने क्यूब किया, थ्री का क्यूब होता है देखिए ट्वेंटी सेवन इंटू फोर, और यहाँ पर देखिए एट इंटू फाइव, तो इस तरह से देखिए ये वाला कॉलम हमने यहाँ पर देखिए कंप्लीट कर लिया। चलिए इनको भी हम आपस में जोड़ देते हैं, इनका भी सम हम निकाल लेते हैं। तो x माइनस एक्स बार की थ्री पावर हमें कितनी मिलेगी, चलिए यहाँ पर देखिए प्लस अलग कैलकुलेट करेंगे, माइनस अलग कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए माइनस वाले नंबर्स हम कैलकुलेट कर लेते हैं, तो देखिए कितना होगा यहाँ पर, ये लीजिए माइनस का वन थर्टी एट, और देखिए प्लस वाले कैलकुलेट कर लेते हैं तो ये हो जाएगा फोर्टी एट और एट ही हो गया फिफ्टी सिक्स, वन फिफ्टी सिक्स कितना हो गया देखिए प्लस का वन फिफ्टी सिक्स। चलिए तो यहाँ पर देखिए फाइनल रिजल्ट हमें कितना मिलेगा, तो ये मिलेगा देखिए यहाँ पर प्लस का एटीन, कितना रिजल्ट आएगा यहाँ पर प्लस का एटीन। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से देखिए हमें रिजल्ट मिला है। अब हमारा देखिए यहाँ टारगेट है लास्ट कॉलम कंप्लीट करना।
अब देखिए लास्ट कॉलम में x माइनस एक्स बार की पावर फोर को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, एफ से। तो यहाँ देखिए आप, यहाँ इसकी फोर पावर हमें लगानी है, फोर पावर करना है और उसको इस एफ के कॉलम से मल्टीप्लाई करना है। चलिए इसकी फोर पावर हो जाएगी देखिए एट्टी वन, और एट्टी वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना मिलेगा देखिए टू फोर्टी थ्री। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर हम चलते हैं इस पे, इसका आप फोर पावर लीजिए तो ये हो जाएगा देखिए सिक्सटीन, और सिक्सटीन को सिक्स से करेंगे तो कितना हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। और देखिए लास्ट में यहाँ पर देखिए थर्ड टर्म कौन सी है, इसका फोर पावर ले वन इंटू नाइन, यहाँ देखिए जीरो की फोर पावर जीरो तो फाइनली यहाँ जीरो आएगा। और देखिए अब हमें इसकी four power one, one into eight तो फाइनली यहाँ मिलेगा देखिए एट। तो देखिए बिल्कुल नॉर्मल सी कैलकुलेशन है। इसके बाद देखिए इसकी फोर पावर <clears throat> वही सिक्सटीन हो जाएगी और फाइव से मल्टीप्लाई करोगे कितना मिलेगा देखिए एटी। और उसके बाद देखिए इसकी फोर पावर एट्टी वन, ठीक है, और एट्टी वन को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, फोर से। तो देखिए यहाँ पर कितना मिलेगा थ्री ट्वेंटी फोर। तो चलिए इस तरह से देखिए सभी कॉलम्स कंप्लीट हो जाते हैं। इसकी फोर पावर को इससे मल्टीप्लाई किया, कितना मिला है हमें थ्री ट्वेंटी फोर। अब देखिए यहाँ पर इस वाले कॉलम का भी हम सम करेंगे, सभी को जोड़ेंगे तो देखिए हमें क्या मिलेगा, summation F X minus X bar की पावर फोर। और देखिए इसकी वैल्यू हमें क्या मिलेगी, चलिए सभी का हम सम कर लेते हैं। देखिए फोर और एट हो जाता है ट्वेल्व और nine twenty one, twenty seven और थर्टी, तो थर्टी और यहाँ थ्री आ जाएगा, फोर थ्री सेवन और नाइन सिक्सटीन, सिक्सटीन और एट ट्वेंटी फोर और टू ट्वेंटी सिक्स, टू और थ्री फाइव, फाइव और two seven, that is seven six zero. तो देखिए यहाँ पर हमें कितना मिला है, देखिए सेवन सिक्स जीरो। तो देखिए ये है summation F X minus X bar की पावर फोर। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से कॉलम क्यों लिए, क्योंकि जो फॉर्मूला होता है देखिए सारी कैलकुलेशन देखिए इसी से चलती है। यहाँ पर जो म्यू आर हमें कैलकुलेट करना है, म्यू आर होता है देखिए one upon N F X minus X bar की पावर फोर, और आर की वैल्यू देखिए वन टू थ्री फोर, क्योंकि हमें चाहिए फर्स्ट फोर मोमेंट, प्रथम चार आघूर्ण, म्यू वन से लेकर म्यू फोर तक की हमें यहाँ पर कैलकुलेशन करना है। तो देखिए यहाँ पर जो भी टेबल बनेगी, जो भी कैलकुलेशन होगी इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ क्या है देखिए एक्स बार, एक्स बार की यहाँ सबसे पहले रिक्वायरमेंट होगी। एक्स बार होता क्या है, Sigma F X upon N, F X और एक एन की रिक्वायरमेंट होगी। तो सबसे पहले देखिए हमने एफ एक्स ही निकाला है क्योंकि एक्स बार हमें चाहिए, तो इस कॉलम की हेल्प से देखिए हमने एक्स बार को कैलकुलेट कर लिया है। अब देखिए एक्स बार की वैल्यू कितनी मिली है, नाइन, और यहाँ पर देखिए हमें mu one, mu two, mu three, mu four हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर देखिए आर की value one two three four रखें तो देखिए यहाँ पर summation F X minus X bar, फिर F X minus X bar का स्क्वायर, फिर क्यूब, फिर फोर। तो यहाँ पर देखिए एक्स माइनस एक्स बार की one two three four power की हमें रिक्वायरमेंट होगी, है ना, फोर तक की पावर की रिक्वायरमेंट यहाँ पर होगी। तो यहाँ पर देखिए हमने एफ के साथ जितनी भी पावर थी सभी को हमने यहाँ पर देखिए इस तरह से कैलकुलेट कर लिया है। अब देखिए सीधा हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो देखिए यहाँ पर जो भी ये टेबल बनेगी, जो भी कैलकुलेशन होगी, ये फॉर्मूले के अकॉर्डिंग होगी। पहले आप फॉर्मूले को समझें, उसमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट है वो आप देखें और उसके बाद इस तरह से कैलकुलेशन करें। चलिए इसे हटा देते हैं। तो ये था क्वेश्चन और ये डेटा हमने इस तरह से कैलकुलेट किए, एक्स बार हमने निकाल लिया था। अब देखिए we know that moment about mean, देखिए माध्य के सापेक्ष जो आघूर्ण होते हैं किससे डिनोट करते हैं, देखिए म्यू आर डैश। और देखिए म्यू आर डैश का फॉर्मूला क्या होता है, one upon N summation F X minus X bar की पावर आर। हालांकि देखिए हम इस तरह से भी लिखते हैं mu R equal one upon N summation F I X I minus X bar की पावर आर। आई की यहाँ पर हम लिमिट लगा देते हैं और देखिए आई की लिमिट आप समेशन पे लिमिट नहीं लगाते हो तो यहाँ से देखिए आई को हम हटा सकते हैं, है ना। ये आई यहाँ पर देखिए वेरिएबल का सिंबल है, किसको डिनोट करता है, वेरिएबल को। यहाँ पर एक्स और एफ वेरी कर रहे हैं, समेशन इन्हीं पे अप्लाई होगा। तो देखिए यहाँ पर इस फॉर्मूले को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, है ना। ये आप डायरेक्ट ध्यान रख लें, एक ही बात है। यहाँ पर वेरी कौन करेगा, एफ और एक्स। समेशन किस पे अप्लाई होगा, एफ और एक्स पे। अब देखिए यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर केस हम ले लेते हैं देयरफॉर करके। तो यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले एक मिनट, ये तो देखिए Central Moment की बात है तो यहाँ डैश नहीं आएगा, ठीक है। <clears throat> जब भी हम मोमेंट about mean निकालते हैं तो उसको हम म्यू आर से डिनोट करते हैं, और मोमेंट अबाउट एनी पॉइंट तो फिर हम उसे म्यू आर डैश से डिनोट करते हैं ना। तो ये केंद्रीय आघूर्ण है, माध्य के सापेक्ष आघूर्ण लेते हैं तो म्यू आर से ही व्यक्त किया जाता है। तो देखिए सबसे पहले हम म्यू वन की बात करें तो म्यू वन क्या हो जाएगा, देखिए वन अपॉन एन।
Summation F X minus X bar, R की जगह क्या ले लेंगे यहाँ पर, वन हम ले लेंगे। और देखिए वैसे तो ये जीरो होता है, म्यू वन की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। ये तो एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, डायरेक्ट आपको ध्यान होना चाहिए। और वैसे भी देखिए यहाँ पर अगर हम इन सब का सम करें, इन सबको आपस में जोड़ें तो देखिए इसकी वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पे, जीरो। तो यहाँ पर देखिए वन अपॉन एन, एन कितना है यहाँ पर, देखिए एन की वैल्यू फोर्टी एट है, सम ऑफ ऑल फ्रीक्वेंसी किसके इक्वल है, फोर्टी एट के इक्वल। तो यहाँ पर देखिए one upon forty eight into zero, तो ये देखिए फाइनली हमें जीरो मिला है। ठीक है, ये हो गया देखिए पहला आंसर। अब देखिए हमें क्या निकालना है, अब हमें कैलकुलेट करना है यहाँ पर म्यू टू। म्यू टू क्या होता है देखिए one upon N summation F X minus X bar की पावर टू। तो देखिए वन अपॉन फोर्टी एट, यहाँ पर देखिए summation F X minus X bar, इसकी वैल्यू देखिए कितनी आई है यहाँ पर वन ट्वेंटी फोर। तो देखिए वन ट्वेंटी फोर, चलिए इसको भी हम कैलकुलेट करते हैं, फोर से डिवाइड कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए थ्री टाइम और यहाँ पर देखिए वन टाइम, ये लीजिए। और यहाँ पर देखिए, तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हमें रिजल्ट मिला है। और इसको भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं, देखिए कितने टाइम डिवाइड हो गए, टू टाइम, और यहाँ पर देखिए कितना मिलेगा <clears throat> सेवन। तो देखिए पॉइंट ज़ीरो फाइव टाइम्स, फिर यहाँ पर देखिए टेन, तो यहाँ हो जाएगा देखिए टू पॉइंट फाइव एट, और यही है देखिए फाइनल रिजल्ट। तो देखिए यहाँ पर इस तरह का रिजल्ट हमें मिला है। अब यहाँ पर देखिए ये हुआ म्यू टू। अब हम बात करेंगे देखिए म्यू थ्री की। तो यहाँ आर की जगह क्या पुट कर देंगे हम, म्यू थ्री हम पुट कर देंगे। आर की जगह थ्री पुट कीजिए, फॉर्मूला क्या बनेगा, summation F X minus X bar की पावर थ्री। और देखिए यहाँ पर वन अपॉन एन, तो वही one upon forty eight. N का मतलब कैपिटल एन यहाँ पर किसे डिनोट करता है, देखिए सम ऑफ ऑल फ्रिक्वेंसी, समस्त बारंबारताओं के योग को। और देखिए into summation X minus X bar का क्यूब, तो देखिए ये भी हम कैलकुलेट कर चुके हैं, ये कितना है देखिए एटीन। तो यहाँ पर देखिए ये लीजिए, और <clears throat> यहाँ पर देखिए हम इसको सिक्स से हम डिवाइड कर देंगे, थ्री अपॉन, और यहाँ पर देखिए सिक्स से, ये लीजिए, देखिए थ्री अपॉन एट हमें मिला है, इसको भी हम डिवाइड कर लेते हैं। तो देखिए ज़ीरो पॉइंट, <clears throat> यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो, तो ये हो जाएगा थर्टी, फिर सिक्स, यहाँ पर देखिए सेवन और फिर बचेगा four, that is five times forty हो जाएगा। ये लीजिए थ्री सेवेंटी फाइव और यही है देखिए म्यू थ्री की फाइनल वैल्यू। तो देखिए इस तरह से म्यू थ्री कैलकुलेट हो जाता है। अब हम बात करेंगे देखिए म्यू फोर की, थोड़ा सा स्पेस मैनेज करना पड़ेगा, ये लीजिए। अब आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे किसकी, म्यू फोर की, यानी फोर्थ मोमेंट अबाउट mean, माध्य के सापेक्ष हम चौथा आघूर्ण यहाँ पर निकाल रहे हैं। तो देखिए माध्य के सापेक्ष चौथा आघूर्ण क्या हो जाएगा, आर की जगह हम यहाँ पर स्टैंडर्ड रिजल्ट में हम फोर रख देंगे। चलिए फोर पुट कर दीजिए, summation F X minus X bar की पावर फोर, ये लीजिए। अब देखिए इसको हम कैलकुलेट करें, वन अपॉन फोर्टी एट, ये रही कैपिटल एन की वैल्यू। अब उसके बाद देखिए एक्स माइनस एक्स बार और उसकी पावर फोर, इसकी वैल्यू कितनी देखिए सेवन सिक्स जीरो, तो यहाँ पर देखिए सेवन सिक्स जीरो। चलिए यहाँ भी हम कैलकुलेशन करते हैं, तो यहाँ पर देखिए एट से हम डिवाइड कर सकते हैं, है ना, एट से डिवाइड कीजिए तो देखिए नाइन टाइम्स और यहाँ पर देखिए फोर बचेगा तो ये हो जाएगा देखिए नाइन्टी फाइव, है ना। और यहाँ पर देखिए इसको एट से डिवाइड करोगे तो देखिए सिक्स टाइम, तो देखिए इस तरह से नाइन्टी फाइव अपॉन सिक्स, अब कोई कैंसिल नहीं हो रहा है, सीधे आप डिवाइड कर दीजिए और फाइनल रिजल्ट हमें किस तरह से मिलेगा देखिए, ये हो जाएगा वन टाइम थ्री और यहाँ पर देखिए फाइव टाइम और फिर बचेगा फाइव पॉइंट लग जाएगा यहाँ पर, फाइव बचेगा पॉइंट जीरो फिफ्टी और देखिए फिफ्टी तो यहाँ पर देखिए एट टाइम और उसके बाद ये लीजिए थ्री टाइम। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमें यहाँ पर देखिए म्यू फोर की वैल्यू भी हमें मिल जाएगी। तो देखिए स्टूडेंट्स बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चंस भी देखिए कभी-कभी यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे गए हैं, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए discrete सीरीज थी, एक्स के साथ हमें एफ दिया है और देखिए यहीं अगर continuous सीरीज होती तो भी देखिए कैलकुलेशन ऐसी ही होती, वहाँ पर हम एक्स की वैल्यू हम निकाल लेते हैं, वहाँ क्लास इंटरवल हमें इस तरह से दिए जाते हैं, क्लास इंटरवल हमें जी दिए जाते हैं जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी और साथ में हमें फ्रिक्वेंसी दी जाती है। तो यहाँ पर देखिए फ्रीक्वेंसी तो ये आपको क्वेश्चन में मिल जाती है। जब हम x को कैलकुलेट करते हैं तो इन दोनों को हम आपस में जोड़ के इसका आधा कर देते हैं, तो इन दोनों का सम करके हाफ कीजिए, टेन प्लस जीरो बाई टू और इन दोनों को जोड़ के आधा कर देंगे। इस तरह से देखिए यहाँ पर x की वैल्यू निकल जाती है। तो देखिए continuous सीरीज आ जाती है तो क्लास इंटरवल के साथ आपको f मिलता है, इस क्लास इंटरवल की हेल्प से आप x निकाल लीजिए और जब x मिल जाएगा तो f तो है ही सही, फिर तो यही वाला प्रोसेस अप्लाई कर दीजिए, ये x और ये f।
तो देखिए यहाँ पर क्लास इंटरवल के लिए भी बिल्कुल सेम प्रोसेस होगा। चलिए तो यहाँ पर देखिए ये जो डेटा है इससे हमें देखिए इस तरह से हमें यहाँ पर कैलकुलेशन करनी है और ये जो भी रिक्वायरमेंट है देखिए हमें किस किस की रिक्वायरमेंट यहाँ पर हुई, ये सब फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। यहाँ पर फॉर्मूला ये था, इस फॉर्मूले में हमें x माइनस एक्स बार की four power, three power, two power, one power और साथ में एफ का मल्टीप्लीकेशन, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन हमें चाहिए। तो यहाँ पर देखिए टेबल हमने इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग यहाँ पर बनाई है और उसमें जितने भी कॉलम्स हैं हमने कंप्लीट किए हैं। सभी कॉलम्स में देखिए सभी का सम किया है, तो इस तरह से ये हमें जितने भी समेशन है उसकी वैल्यूज़ हमें यहाँ पर फाइंड हो जाती हैं और सीधे सीधे हम फॉर्मूले में यहाँ पर वैल्यूज़ पुट करके जितने भी Central Moments हैं हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Thank you so much.